तो स्वागत है आपका chitrakoot ki queen ji.
Thank you so much.
के दर्शकों को आप ओरिजिनल नाम बता दीजिए। फैमिली बैकग्राउंड के बारे में अगर जाना जाए तो पापा क्या करते हैं, मम्मी क्या करती हैं, वो सारी चीज़ें थोड़ा सा बता।
जब दिल धड़कता है।
नहीं भाई, हम कभी नहीं सोचे थे।
हाँ।
और ये अचानक है, अपना हंसी खेल में अपना डालती थी वीडियो, इनका शौक था डांस।
हाँ हाँ।
और जब करते करते अपना महीना दो चार महीना किया और एक वीडियो Viral हो गया।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरके निषाद, स्वागत करता हूं आप सबका दर्शक न्यूज़ 24 पे। बता दें कि इस वक्त हम Chitrakoot में मौजूद हैं। दोस्तों, Chitrakoot जनपद की बात जहां पर आती है तो बुंदेलखंड का वो दौर याद आ जाता है कि जब बुंदेलखंड को बीहड़ के बागियों के नाम से जाना जाता था, चाहे वो Chitrakoot के जंगल हो या फिर चंबल का बीहड़ हो। लेकिन दोस्तों बता दें कि कुछ सालों से परिवर्तन होते होते आज बुंदेलखंड धीरे धीरे तरक्की और प्रगति की ओर है। बुंदेलखंड से तमाम नए नए अजूबे, तमाम नए नए कारनामे सामने आ रहे हैं। कुछ समय पहले आपने देखा था कि बुंदेलखंड के ही बांदा जनपद की रहने वाली शकुंतला, जो कि एक साधारण मध्यम वर्गीय गरीब परिवार की बेटी, उभर कर सोशल मीडिया के जरिए सामने आई थी, जो कॉमेडी में काम किया करती थी और आज भी वो कॉमेडी के रूप में काम कर रही। और आज दोस्तों सोशल मीडिया की एक ऐसी स्टार से मैं आप लोगों को मिलाने वाला हूं जिसकी उम्र महज तेरह साल है। तेरह साल की उम्र में पूरे Chitrakoot जनपद का नाम रोशन करने वाली chitrakoot ki queen इस वक्त हमारे साथ हैं और बहुत जल्द मैं आप लोगों से उनको मुखातिब कराने वाला हूं। दोस्तों बता दें कि एक छोटी सी बच्ची ने इस समय Chitrakoot जनपद सहित पूरे प्रदेश में धमाल मचा रखा है। कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के जरिए जहां पर बहन बेटियां इस समय तमाम तरक्की कर रही हैं और ज़्यादा बड़े उदाहरण की अगर बात की जाए तो uttar pradesh के औरैया जनपद के शिवानी को ले लीजिए कि एक साधारण गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार से आने वाली शिवानी किस तरह से गांव की सरजमी से चलते हुए माया नगरी मुंबई के सबसे मशहूर शो बिग बॉस तक का सफर तय करती है। ठीक उसी तरह Chitrakoot जनपद की एक तेरह वर्षीय बेटी इस समय जमकर धमाल मचा रही हैं। तो देर नहीं करते, उनसे मिलाने का काम करते हैं और सबसे पहले उनसे परिचय करवाने का काम करते हैं कि दरअसल बेटी के दिल और दिमाग में कैसे ये सब कुछ आया। और दोस्तों सोशल मीडिया पर काम करना कोई साधारण बात नहीं। सोशल मीडिया में कदम रखने से पहले आपको तमाम दंश झेलने पड़ते हैं। पहले तो पड़ोसी दंश, फिर रिश्तेदारों के दंश, फिर तमाम ऐसे जो है ऐसी ऐसी विषम परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है जिनको आपको बर्दाश्त करते हुए आगे बढ़ना पड़ता है। तो क्या ये सारी चीज़ें एक छोटी सी बच्ची ने भी झेला या फिर कैसे ऐसे तुरंत बुलंदियों तक पहुंच गई? आइए सीधा उनसे ही जानने का प्रयास करते हैं। तो स्वागत है आपका chitrakoot ki queen ji.
Thank you so much.
चलिए ठीक है, बहुत प्यारी बच्ची है, आप देख पा रहे होंगे। और सबसे पहले बेटा हम नाम जानना चाहेंगे, दर्शकों को आप ओरिजिनल नाम बता दीजिए।
मेरा नाम आयशा सिंह है।
आयशा सिंह जी।
हुँ।
अ, आयशा बेटा घर में कौन कौन है?
घर में मेरे मम्मी, पापा, दीदी और मैं।
चार लोग।
हाँ, 4 लोग।
चलिए ठीक है। तो ये बताएं कि क्वालिफिकेशन क्या है, पढ़ाई लिखाई कर रही हैं कि नहीं? पहले तो मैं आप ही के बारे में बता दूं, पढ़ाई लिखाई कर रही हैं?
हाँ, <laughs> स्टडी रेगुलर है।
तो आयशा बेटा कौन सी क्लास में है?
मैं 7th में हूँ।
सेवन्थ में। सोशल मीडिया में इस समय आप जमकर धमाल मचा रही हैं। आपकी ये मुस्कुराहट, आपकी अदाएं और आपके डांस करने का अंदाज इस समय लोगों को बेहद पसंद आ रहा है।
<laughs> हाँ जी।
कैसा महसूस कर रही है सब देखने और सुनने के बाद?
बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ील हो रहा है।
हाँ, अच्छा महसूस कर रही है।
हाँ।
अ, कभी आपको लगता था या पहले से कोई प्लान था आपका कि नहीं सोशल मीडिया पर हमें काम करना है, या फिर अचानक आपने कदम उठाया और सीधा चल पड़ी?
अचानक से आया था।
अचानक से?
हाँ।
मतलब कोई पहले से प्लान नहीं था कि नहीं सोशल मीडिया का?
नहीं, पहले से कोई प्लान नहीं था, अचानक से दिमाग में आया चलो हम भी करते हैं।
हाँ, अच्छा, कौन है वो शख्स जो आयशा को सपोर्ट करता है और आयशा को आज, आज जो है इस मुकाम तक पहुंचा दिया कि आयशा पूरे प्रदेश में जो है इस समय धमाल मचा रही है?
मेरी दीदी आ भी गई कॉलेज से।
दी, दीदी आप चलिए, इनकी गुरु हैं इनकी बड़ी बहन।
<laughs>
और, और फैमिली बैकग्राउंड के बारे में अगर जाना जाए तो पापा क्या करते हैं, मम्मी क्या करती हैं, वो सारी चीज़ें थोड़ा सा बताएं।
मेरी मम्मी टीचर हैं और पापा एक इलेक्ट्रॉनिक की शॉप खोले हैं।
अच्छा अच्छा, और बहन
हुँ। दीदी डीएलएड कर रही हैं।
डीएलएड कर रही हैं।
हुँ।
तो जो पारिवारिक बैकग्राउंड है वो शिक्षा से जुड़ा हुआ है, यानी कहीं ना कहीं शिक्षा से बेहद लगाव है। और पढ़े लिखे घर से आती हैं आयशा जी, और आयशा की उम्र महज तेरह साल है, सही कह रहा हूँ?
हाँ, बिल्कुल सही है।
अच्छा, तो आयशा बेटा वीडियो में तो आप बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा लगता है कि कल ही शादी होने वाली है आयशा की।
<laughs> नहीं, वो ऐसे एंगल बनाया जाता है कि मैं बड़ी लगूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ दोस्तों, और chitrakoot के बारे में दोस्तों बता दें कि chitrakoot धर्म, आस्था, अध्यात्म की नगरी है और हमेशा से chitrakoot का परचम जो था वो इतिहासों में दर्ज रहा है, और आज भी chitrakoot का जहाँ पर नाम आता है तो लोग बाग बड़ी श्रद्धा से chitrakoot का नाम लेते हैं। तो इस समय chitrakoot की एक बेटी है जो कि जमकर धमाल मचा रही है। तो दोस्तों बता दें कि आयशा जो है इस समय पढ़ाई के साथ साथ सोशल मीडिया पर काम भी कर रही हैं। आयशा से बहुत सारी बातें हम करेंगे, लेकिन उससे पहले परिवार के कुछ सदस्यों से मिला दें, उनसे भी जान ले कि दरअसल उन लोगों की राय आयशा को लेकर क्या है, आयशा को सपोर्ट करते हैं या फिर नहीं। तो स्वागत करेंगे माता जी का। माता जी आइए, वेलकम है आपका हमारे चैनल में। ये हैं वो प्यारी माता जी जो आयशा को जो है खूब सपोर्ट करती हैं। मान लिया जाए कि आप खूब सपोर्ट करती हैं।
हाँ, हाँ, भई अब सपोर्ट है ही है। <laughs> पहे अब बच्चे काम कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, तो फिर अब हमारा भी कर्तव्य बन गया कि अब हम सपोर्ट करना ही पड़ रहा है।
ये बिल्कुल। अच्छा अच्छा।
हाँ।
माता जी, कभी आपने सोचा था कि बिटिया जो है इतनी कम उम्र में सोशल मीडिया पर इस तरह से कुछ करेगी कि आज चारों तरफ आप लोगों का नाम होगा, लोग बाग जो है ढूंढते ढूंढते घर तक इस तरह आने लगे?
<laughs> नहीं भई, हम कभी नहीं सोचे थे।
हाँ।
और ये अचानक है अपना हँसी खेल में अपना डालती थी वीडियो, इनका शौक था डांस और जब करते-करते अपना महीना 2-4 महीना किया और एक वीडियो Viral हो गया इनका।
हाँ हाँ।
तब पहले मुझे भी पता नहीं था, ये रहा कि चलिए इनका अपना करती होंगी कुछ।
हम्म, हाँ हाँ।
फिर बाद में पता चला जब 18,000 सब्सक्राइबर हुए तो हमें पता चला फिर बाद में।
अठारह हजार सब्सक्राइबर होने पर आपको बताया गया।
हाँ, हाँ, मैंने बताया नहीं गया, हमारे मोबाइल में अचानक आ गया मेरे में।
अच्छा अच्छा।
<laughs> तब जाके मैं विद्यालय में बैठी थी तो वहीं आ गया, तब देखी तो पूछा तो कहा हाँ मम्मी। हम कहा बंद कर दो, कोई कुछ कहे ना बेटा, तो कहा नहीं मम्मी अब हम आगे बढ़ रहे हैं, अब हमें करना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर हमें भी सपोर्ट करना पड़ा अब इन्हीं की राय में।
तो कहीं ना कहीं आयशा को पारिवारिक सपोर्ट खूब मिला।
हाँ जी, हम पहले ये लोग कहें कि पढ़ाई में डिस्टर्ब ना हो, पहले पढ़ना है, बाद में ये सब सोशल मीडिया बाद में भी है।
हाँ।
फिर जब इनको आगे बढ़ते सब लोग देखा तो इनके बड़े पापा, भैया, बड़े पापा के लड़के और दादी बाबा और हम लोग, हमारा परिवार, रिलेशन मतलब सब कोई सपोर्ट फिर किया, कोई कुछ ऐसा नहीं कहा।
हम्म। आंटी जी, कोई लड़का सोशल मीडिया पर काम करे तो उसके लिए तो खुले दरवाजे हैं और उसके लिए बड़ा, बड़ा सरल रास्ता होता है। अगर कोई बिटिया काम करती है तो आप जानते हैं कि सबसे पहले उसका समाज का दंश, पड़ोसियों का दंश, रिश्तेदारों का दंश, तमाम ऐसे दंश झेलने पड़ते हैं जब लोग बाग ताना बाना मारते हैं कि ये बिटिया होकर ये कर रही है, कोई कहता है डांस कर रही है, मतलब तरह तरह के लोग बातें बोलते हैं। तो क्या ऐसा सब कुछ आयशा को देखने को मिला या आप तक जब कोई बात पहुंची हो ऐसी?
हाँ, नहीं भैया, हम लोग यहीं रहते हैं, हमारा यहाँ मकान है, अगल-बगल हमारे प्लाट पड़े हैं, कोई घर भी नहीं है, तो ये घर के अंदर ही करती थी तो किसी को पता भी नहीं चला।
हाँ। हम्म। हाँ।
जब इनका सीरो सिल्वर प्ले बटन आया तब जाके गांव में पता चला और जब आया तब लोग सम्मान कर रहे थे कि बेटा नातिन तो हमारी यूट्यूबर हो गई।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। हाँ हाँ।
तो सब लोग अच्छा बोले, अभी तक हमें मतलब गलत नहीं सुनने को आया।
हाँ हाँ।
अभी थोड़ी बहुत ये तो होता है कि ईर्ष्या कारण बस या कोई द्वेष अपना, हाँ ये अब जिसके अंदर हो, अब हमें तो नहीं पता, लेकिन कोई ऐसा नहीं कहा हम लोग।
हाँ हाँ हाँ। तो आज आज जब बेटी मतलब जब आपको पता चलता है कि बिटिया हमारी बड़ा अच्छा काम कर दी, कम से कम लोग बाग हमें अब मेरी बेटी के नाम से जो है हम लोगों को पहचानने लगे, तो कैसा महसूस करती हैं आप लोग?
हाँ, अब तो गर्व हो रहा है, अच्छा लग रहा है।
हाँ।
अब ये है कि चलिए अपना आगे जा रही हैं तो ये हमें
अच्छा, बच्चों में सिर्फ दो बेटियां हैं माता जी?
हाँ जी, हमारे दो तीन बेटियाँ थीं, दो बेटियाँ हैं।
अच्छा अच्छा, हाँ, तीन बेटियां थी, वो नहीं रही एक।
हाँ, एक हाँ जी, अब नहीं है हमारे बीच, दो ही हैं।
हाँ। तो आ, कहीं ना कहीं आपको लगता है कि ये आपकी बेटी नहीं बेटा? हाँ?
हाँ, हम इसी बेटी में हम इतना रोए थे बचपन में जब पैदा हुई थी।
क्या हुआ था?
<laughs> अब यही कि हमारी तीन लड़कियां हो गई। हाँ, बस वही है, आदमी जैसे सब लोग सोचते हैं कि एक लड़का की अपनी जगह पे ज़रूरत होती है, वही हम में भी आया।
हाँ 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 हाँ।
और अब तो ये नहीं लगता हमें कमी।
ये अक्सर हुआ। ये शिवानी, आप शिवानी को अगर जानते हो जो कानपुर की शिवानी है सबसे ज़्यादा, हाँ, तो वो अभी हाल ही का वीडियो उन्होंने डाला है जब उनकी माँ इस बात को कह के रो रही थी कि शिवानी ने खुद कहा कि जब मैं थी लास्ट टाइम जब मैं हुई तो माँ जो है कहीं ना कहीं तकलीफ होती किसी को भी, ये कोई आज की नई बात नहीं है।
हाँ, उनके भी भाई बहन। जी। जी।
हर व्यक्ति चाहता है कि हमारा कोई वारिस हो, लेकिन उस समय जब शिवानी को ये दंश झेलना पड़ा, आज उसी माँ ने रोते हुए मेरे चैनल पे वीडियो पड़ा है, शिवानी की माँ ने मुझसे कहा, तो हम कहा ये बताइए माता जी आज बेटी को लेकर आप क्या सोचती है? तो रोने लगी, कहा बेटा आपके चैनल के माध्यम से मेरी बेटी तो अभी बिग बॉस में, लेकिन मैं उससे माफ़ी मांगना चाहती हूँ कि शिवानी मैं गलत थी, तुम सही हो बेटा। ये चीज़ तो ये साधारण बात है, लेकिन कहीं ना कहीं ये हर माँ के अंदर होता है, हर माँ सोचती है, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है सोचने में।
जी। हर माँ सोचती है कि ये देखिए ये सोशल मीडिया ऐसी चीज़ है कि सब लोग का दिल थोड़ी घबरा जाता है कि कोई लोग बाग गलत ना मतलब कहें या सोशल सबके सामने आ रही हैं, सब कोई देख रहा है, कोई अच्छे लोग भी हैं, कोई बुरे लोग भी, मतलब कोई गलत निगाह, कोई अच्छी निगाह, जैसे जिसकी सोच है।
हाँ हाँ हाँ। जी जी जी। हम्म। हाँ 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 बिल्कुल।
तो सब लोग माता पिता पहले तो सब लोग कहे हैं, पिता भी, लेकिन फिर जब आगे बढ़ने लगी तो फिर अब हमारा भी सपोर्ट है, हम सब लोग अब सपोर्ट कर रहे हैं, अब आगे बढ़ रहे हैं।
तो कहीं ना कहीं आज आयशा बेटा पर आपको काफ़ी गर्व है कि ठीक है कुछ भी है, छोटी बच्ची है, अपना काम कर रही है।
जी। हाँ, बस बस यही।
तो ऐसा अब आप बताओ बेटा, आप मम्मी के प्रति, पापा के प्रति, दीदी के प्रति आप क्या सोचते हैं
क्या सोचते हैं, यही सोचते हैं कि अ, मतलब मेरे जैसे मम्मी-पापा सबको मिले मतलब सब बच्चों के लिए अपने मम्मी-पापा हाँ।
कि अगर इतना सपोर्ट ना किया होता, बहन ने सपोर्ट ना किया होता, माँ ने सपोर्ट ना किया, आज आप यहाँ नहीं होते।
तो आज मैं यहाँ नहीं होती। हाँ।
तो कहीं ना कहीं वो आज़ादी आपको मिली जिस आज़ादी की बंदिशों में बहुत सारी बहन बेटी आज भी घर के अंदर बेड़ियों में जकड़ी पड़ी है, है ना।
हुँ, हाँ। हुँ।
दोस्तों ज़्यादातर बता दें कि आज का जो वातावरण है, आप इक्कीसवीं सदी में जी रहे हैं, लेकिन बहुत सारी बहन बेटी ऐसे जो काम करना चाहती हैं सोशल मीडिया पर, लेकिन ये अपनी मानसिकता पर निर्भर करता है कि आपकी मानसिकता कैसी है, आपकी सोच कैसी है, कैसी सोच आप रखते हैं, तो उस पर निर्भर करता है। लेकिन बहुत सारी बहन बेटियां हैं जो सोशल मीडिया पर खुलकर काम नहीं कर पा रही हैं, लेकिन बहुत सारी बेटियां ऐसी भी हैं जिनको परिवार का सपोर्ट मिलता है, जमकर धमाल मचा रहे हैं। तो एक आयशा जी, और आगे मतलब क्या सपने हैं आपके, सिर्फ सोशल मीडिया पर काम करना है या फिर आगे कुछ सोचते हैं कि पढ़ाई लिखाई तो कर ही रही हैं तो उसके ज़रिए कुछ अपना भविष्य या कुछ करियर बनाने की कोशिश कर रही हैं आप?
अभी तो मेरी पढ़ाई बिल्कुल रेगुलर ही है, लेकिन अगर फिर अभी मैं सोशल मीडिया और पढ़ाई दोनों में हूँ।
हम्म।
अब देखते हैं, समय ही बताएगा <laughs> जॉब करनी है कि नहीं करना है सोशल मीडिया में।
चलिए, ये आ गई इनकी गुरु, और गुरु कोई और नहीं, बाहर से गुरु नहीं है, और इनकी बड़ी बहन है। बहुत बहुत स्वागत है आपका बहन जी।
Thank you.
अ, सबसे पहले खबरों में हम आगे बढ़े, आप अपना परिचय बताएं दर्शकों को।
मेरा नाम नेहा सिंह है और मैं डीएलएड स्टूडेंट हूँ।
जी, क्या बात है, बधाई हो आपको पहले से ही टीचर बनने की।
हाँ, गवर्नमेंट डीएलएड कॉलेज से डीएलएड स्टूडेंट हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, गवर्नमेंट कॉलेज से हैं, क्या बात है।
हाँ।
तो जैसा कि मैंने पहले भी बता दिया था कि परिवार बहुत ही सौम्य, सरल, सीधा साधा और शिक्षा से जुड़ा हुआ परिवार है। जो बड़ा महत्वपूर्ण बिंदु है वो यही है। और ये बार बार मैं इसलिए दोहरा रहा हूँ कि बुंदेलखंड की वो धरती, बुंदेलखंड का वो बीहड़ जब बागियों के नाम से जाना जाता तो पढ़ना लिखना तो बहुत दूर, हाँ, लोग बाग जो है कालाक्षर भैंस बराबर <laughs> ये यहाँ की मशहूर कहावत हुआ करती थी, लेकिन वो दौर अब नहीं रहा। अब हमारे बहन बेटियां अपने बुंदेलखंड की विशेषकर बातचीत की जाए तो जिस तरह से पिछड़ा एरिया था तो अब वो दौर नहीं रहा।
कहीं नहीं रहा अब हर जगह।
बहन बेटियां और परिवार के लोग जी हाँ,
उस टाइम पे तो हम ऐसा कभी नहीं देखते कि लोग नहीं बच्चों को पढ़ाते हैं, सबको ही पढ़ाता है, ऐसा कोई नहीं है।
तो बहन जी हम ये जानना चाहेंगे कि छोटी बहन को आप स्टार बनाई, आप भी तो बन बन सकती थी।
कैमरे के पीछे से बने तो हुए तो <laughs> कहाँ नहीं बने हैं।
अच्छा, तो कोई पहले से सोचा समझा प्लान था या फिर अचानक ये सब कुछ हो गया?
नहीं, सब खेल खेल में हुआ।
खेल खेल। अच्छा, क्या सोच कर आपने इस जर्नी की शुरुआत की थी?
लोगों के वीडियो देखते थे तो होता था हमसे भी बनता है, कर ले, हो जाएगा।
हाँ। अच्छा, लोगों के बहुत सारे सवाल हैं, जिस तरह से ऐसा डांस करती हैं, कमर लचका लचका के डांस करना, मटकना, और जो इनकी सबसे बड़ी अदा है पता है क्या है? जीभ निकाल। <laughs> हाँ
ओ, अरे वो तो देखिए चुलबुला घर में हम लोगों से चुलबुली है, हमारे लिए बिल्कुल बच्ची है, हमसे दिन भर वही तो, और दिन भर हम लोगों से खेलती रहती हैं।
हाँ हाँ, अरे तो बच्ची तो अभी भी है, वो तेरह साल की उम्र ही क्या है?
मैं आऊँगी तो गेट में खड़ी रहेंगी, दीदी क्या लेके आई, नहीं लेके आओ तो मुंह फुला के अंदर बैठ जाना, क्या नहीं लेके आई ये वो।
<laughs> अच्छा, झगड़ा हो जाता है बहनों में?
नहीं, ऐसा कभी कुछ नहीं है।
अरे तो ऐसा तो लड़ती होगी पक्का कि दीदी लाई हो कि नहीं?
मुझे ये खाना है, मुझे ये लाओ, ये है वो डिमांड में, और बाकी ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ। अच्छा बहन जी,
सबसे ज़्यादा डरती भी है घर में, डांटता तो शांत।
हाँ ये तो वैसे भी जबरदस्ती बोल रही है हमसे। <laughs>
ओ मैं नहीं थी ना तो कॉन्फिडेंस थोड़ा डगमगा रहा था इसीलिए।
भाई बिटिया सीधी साधी है, शांत है, उतना ज़्यादा नहीं बोलती, बहन तो वैसे भी।
बातचीत कर ही रही है। अच्छा, जो आयशा की दो दो तीन अदाएं पसंद आ रही हैं लोगों की, पहली बात तो इनके स्टेप, ठीक, और डांस करने की स्टाइल, और फिर एक्सप्रेशन तो वो माली साधारण बात है, किसी को भी आ जाएगा।
सबका अपना अपना होता है।
लेकिन सब लोग ये जानना चाहते हैं कि आयशा जो है सीख रही है डांस कहीं, या फिर ये कैसे आ रहा है आयशा?
स्वयं से।
स्वयं से,
सेल्फ प्रैक्टिस है।
हाँ सच्ची में कहीं नहीं सीख रही हैं?
हाँ, सेल्फ प्रैक्टिस। हम तो आज तक जानते नहीं कि हमारे इलाके में, मतलब हमारे एरिया में कहाँ है डांस क्लास।
हाँ गजब यार। आयशा जी को सोशल मीडिया पर लाने वाली इनकी बहाने है, और इन दोनों बहनों का जो प्यार है वो आम तौर पर बहुत सारी बहन बेटी जब देखेंगी तो एक सीख भी मिलेगी, वो इस तरह से कि आपस में किस तरह से मिलजुल कर रहना है, छोटी बहन को कैसे प्यार करना, उसको कैसे संभालना है, बड़ी बहन की जिम्मेदारी क्या होती है, छोटी बहन बड़ी बहन का कितना रिस्पेक्ट करती है। ये बहुत अच्छा समाज में एक संदेश दे रहा है। कहीं ना कहीं आज बड़ी बहन को आगे करके, छोटी बहन को आगे करके बड़ी बहन खुद कैमरे के पीछे से सपोर्ट करती रही, और कहीं ना कहीं बड़ी बहन इस बात को लेकर खुश है कि जो भी है छोटी बहन वायरल है, उसको लोग जानते हैं, तो समझ लीजिए कि मैं ही वायरल हूँ। कभी ऐसा महसूस करते हैं कि छोटकी बहन जो है चर्चे में है और हम जो है कैमरे के पीछे हैं?
कभी नहीं। <laughs> अगर देखिए बहनों में ना एकता होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा एकता ज़रूरी है परिवार में, पूरी फैमिली में एकता है तो सब कुछ है।
हम्म।
हम एकता पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेड हैं और हमें यही लगता है कि बस हमारा फैमिली, मतलब हमारी फैमिली हंसी खुशी से रहे और एकता बनी रहे। हमें एकता
आगे चलकर क्या कुछ करने वाले हैं, सिर्फ सोशल मीडिया के जरिए और आगे बढ़ने वाले हैं या फिर
समय बताएगा, अभी क्या बताएं हम।
अच्छा, जब इस प्लेटफॉर्म पे आप कदम रखें तो समाज के वो दंश झेलने पड़े आमतौर पर, जो बहुत सारे यूट्यूबर जैसे शिवानी हो गई, शकुंतला हो गई, या फिर सब वही चीज़,
सबको झेलना पड़ता है, सबको झेलना पड़ता है थोड़ी बहुत का।
तो वो हुआ,
हमारे साथ भी थोड़ा बहुत हुआ है, मतलब सुना हमने भी है, लेकिन हमने इग्नोर किया कि छोड़ो, मतलब हमारी फैमिली ने भी इग्नोर किया कि मतलब ठीक है, मतलब स्टार्टिंग में तो मम्मी पापा को नहीं पता था, जब पता चला तो फिर भैया लोगों ने, मम्मी पापा ने, मैं मतलब पूरी फैमिली ने, बड़े पापा, चाची चाचा सब लोग ने सपोर्ट किया कि छोड़ो, पूरे रिलेशन ने भी कि इग्नोर करो, लोगों के चक्कर में मत पड़ो, गांव का।
मुंह क्या लगना, जब अपना घर सही है तो दुनिया में आग लगे, हमसे क्या मतलब।
वही भैया ने हमारे कहा कि गांव के चक्कर में मत पड़ना, यहाँ के लोग आगे बढ़ना नहीं देखना चाहते किसी के, कोई भी मतलब पेरेंट्स है अपने बच्चे के सिवा दूसरे के बच्चा का अच्छा नहीं देख सकते हैं।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो वो दंश यहाँ भी झेलने को मिला और थोड़ा बहुत।
तो वही थोड़ा बहुत ज़्यादा हमने कहीं सुना नहीं, वैसे बस इधर उधर से थोड़ा बहुत सुना।
शिवानी का एक वीडियो आपने देखा था अभी लास्ट टाइम वाला, शिवानी बताई कि दोस्तों, शिवानी बता रही है अपने ब्लॉग में कि दोस्तों एक समय का दौर ऐसा था कि गांव में जाकर लोग बाग चुगली करते थे। जब मैं वीडियो बनाती थी मेरी माँ से कहते थे कि तुम्हारी बिटिया गांव को बर्बाद कर देगी, डांस कर रही, कमर मचका लचका रही, ये कर रही, वो कर रही। और आज वही लोग जब शिवानी वायरल हो गए, आज वही लोग जाके शिवानी से कहते हैं ना, हम तो पहले से ही कह रहे थे कि एक दिन बिटिया बहुत आगे बढ़ेगी, <laughs> है ना।
देखिए
तो
ये हमेशा यही।
सक्सेस में सब यही
हाँ,
सक्सेस यही बोलते हैं।
बोलते हैं।
लास्ट में फिर सब यही बोलते हैं।
हुँ।
बाकी कोई किसी को अगर हम कहेंगे कि तुम कुएँ में कूद जाओ तो क्या कोई कूद जाएगा? नहीं कूदेगा ना।
बिल्कुल।
तो कोई किसी की बर्बादी का कारण नहीं है, सबको अपनी अपनी लाइफ देखना है भैया, अपनी लाइफ देखो, हम अपनी लाइफ देख रहे हैं ना, हम आपकी लाइफ में बोल रहे हैं ना आप हमारी लाइफ में बोलो, बस बात खत्म, यही है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो जिस लक्ष्य को लेकर आप आगे बढ़ी थी सोशल मीडिया में, आज उस लक्ष्य की कामयाबी तक आप पहुंच गई, कामयाबी मिल गई है आप लोग आप लोगों को, दोनों बहनों को, कैसा महसूस कर रही हैं?
नहीं मिली कामयाबी तो हमें अच्छा महसूस हो रहा है, अच्छा महसूस हो रहा है कि मतलब हम यहाँ तक तो पहुँचे हैं, कदम तो रख दिए हैं, बाकी अभी जो चाहिए वो नहीं मिला।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा। अरे किसकी तलाश है, थोड़ा संकेत में बता दीजिए जरा।
<laughs> हमें भी आइडिया नहीं है किसकी तरह से, तो आपको क्या बता दें।
अच्छा अच्छा। कभी ऐसा महसूस हुआ कि हम जब काम कर रहे थे तो जर्नी जब आपने शुरू की थी कि यार हम अचानक जो है जिस तरफ हम बढ़ चले हैं, एक दिन वो हाँ वही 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 तो और आज उससे भी आगे कहीं चार गुना आगे निकल गए हैं।
वन लाख का ड्रीम था कि सिल्वर प्ले बटन आ जाए बस। गोल्ड का नहीं सोचा था लेकिन आने वाला है वो भी।
आने वाला बहुत जल्द आ जाएगा, उसकी अग्रिम बधाई आपको, मैं आऊँ या ना आऊँ तो पहले से ही ढेर सारी शुभकामनाएं।
Yes. Thank you, thank you.
तो दोस्तों बता दें कि आज हम chitrakoot जनपद में मौजूद थे, जहां पर हमारे साथ chitrakoot ki queen यानी कि आयशा सिंह जी थी। तेरह वर्षीय बच्ची है और इस तेरह वर्षीय बच्ची ने वो कमाल कर दिखाया है जिसका सपना लोग बाग खुली आंखों से देखते हैं कि काश हम भी जो है इस जगह पर पहुंचे, क्योंकि वो रास्ता आसान नहीं है। सोशल मीडिया पर लोग बाग काम तो बहुत सारे करते हैं, लेकिन सच्चे मुकाम को हासिल करना सबके बस की बात नहीं। लेकिन आयशा जो है इस समय अपने मुकाम को हासिल कर चुकी हैं। तो उनसे मिलकर आप लोगों को कैसा लगा एक प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं किसी दूसरी खबर में, तब तक के लिए नमस्कार।